Hello friends, welcome to my channel green house. और आज का हमारा पौधा है गुड़हल का पौधा। और आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कुछ बहुत ज़रूरी केयर टिप्स गुड़हल के बारे में, जो कि पूरी गर्मियाँ आपके काम आने वाला है। और ये जो गर्मियों का सीज़न है, इस सीज़न आपका गुड़हल पूरे टाइम फूलों से भरा रहेगा। अगर आप इन सारी चीज़ों को ध्यान से सुन लेंगे और अपने गुड़हल के पौधे के ऊपर टाइम टाइम पर ये सारे काम करते रहेंगे तो कभी भी ऐसा नहीं होगा कि आपका गुड़हल बिना फूलों के आपके गार्डन में पड़ा रहे। तो फ्रेंड्स, टिप्स नंबर वन, जैसे ही गर्मियाँ आती हैं और बसंत ऋतु शुरू होता है तो आप देखेंगे कि आपको जगह जगह गुड़हल के फूल खिले हुए दिखाई देंगे। विंटर्स में गुड़हल डॉर्मेंसी में चला जाता है और इसकी फ्लावरिंग कम हो जाती है। ख़ास तौर पे जो देसी गुड़हल होता है वो बिल्कुल भी फूल देना बंद कर देता है, लेकिन जैसे ही बसंत ऋतु आता है तो ये फिर से कलियां और फूलों से भर जाता है। तो यही आपका पहला टिप है कि अगर आपका गुड़हल अभी तक फूल नहीं दे रहा था तो अब कुछ बहुत ज़रूरी काम है जो कि आपको अपने गुड़हल के पौधे के ऊपर करना चाहिए, जो आगे इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी। तो अभी आपका पौधा फूल देना शुरू कर देगा। टिप्स नंबर टू, अगर आप गुड़हल का नया पौधा खरीदना चाहते हैं तो ये सीज़न काफ़ी बढ़िया टाइम है गुड़हल का नया पौधा अपने गार्डन में ऐड करने के लिए। और अगर आप इस समय नर्सरी में जाओगे तो आपको बहुत ही अच्छी क्वालिटी के और बहुत सारे रंगों के गुड़हल इस समय नर्सरी से मिल जाएंगे। तो फटाफट से अगर आपको कोई स्पेशल कलर चाहिए अपने गुड़हल का तो आप जाकर नर्सरी से बाय कर सकते हैं, इस समय आपको आसानी से मिल जाएगा। और विंटर्स में गुड़हल की कमी हो जाती है नर्सरी में, गुड़हल के पौधे आने बंद हो जाते हैं, लेकिन अभी नर्सरी में नए पौधे आने शुरू हो चुके हैं। तो आप किसी भी वैरायटी का गुड़हल ले सकते हैं इस समय नर्सरी से, चाहे आपको देसी वैरायटी लेनी है या फिर आपको कोई हाइब्रिड वैरायटी का गुड़हल लेना है। इस समय नर्सरी में आपको हाइब्रिड वैरायटी के इतने सारे कलर के गुड़हल मिल जाएंगे कि आपके लिए सेलेक्ट करना मुश्किल होगा। काफ़ी खूबसूरत और सुंदर कलर दिखाई देने वाले इतने सारे कलर अवेलेबल हैं आजकल गुड़हल के। तो जो आपको पसंद है फटाफट से आप उसको ख़रीद लो। टिप्स नंबर थ्री, गुड़हल के पौधे को अगर आपने विंटर्स में किसी ऐसी जगह पे रख दिया था जहाँ पर उसको धूप नहीं मिल रही थी, तो अभी आपको अपने गुड़हल के पौधे को सबसे पहला काम यही करना है कि उसको पूरे दिन की धूप में रख देना है, क्योंकि गुड़हल का पौधा गर्मियों का पौधा है। तो गर्मियों का मतलब जितनी अच्छी धूप उसको मिलने वाली है उतनी अच्छी वो फ्लावरिंग करेगा। अगर इसको धूप नहीं मिलेगी तो ये काफ़ी सारे कीड़े इसके ऊपर आकर लग जाते हैं, जैसे कि मिलीबग जो सफ़ेद रंग के चिपचिपे कीड़े होते हैं, या फिर एफिड्स का अटैक भी इसके ऊपर बहुत ज़्यादा होता है। तो इसीलिए आप सबसे पहला काम आपको यही करना है कि गुड़हल को तेज़ धूप वाली जगह पे रख दो।
इसके बाद टिप्स नंबर फोर, अगर आप अपने गुड़हल के पौधे की रिपोर्टिंग करना चाहते हैं तो ये टाइम जो है सबसे बढ़िया टाइम है, मार्च का टाइम। इस समय आप अपने पौधे की रिपोर्टिंग कर सकते हैं। अगर आपने पिछले सीज़न में कोई कटिंग उगाई थी और आपकी कटिंग लग गई थी तो उन कटिंग को भी रिपोर्ट करने का ये सबसे बढ़िया टाइम है। या फिर आपके पास गुड़हल का पौधा है, काफ़ी छोटा है, छोटे पॉट में लगा हुआ है, लेकिन अभी उसकी ग्रोथ अच्छी हो गई है, तो ऐसे पौधे को भी आपको रिपोर्ट कर देना है। यानी बड़े गमले में नई मिट्टी के साथ रिपोर्ट कर दो। जो भी मिट्टी आप इस्तेमाल करेंगे उसमें बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं मिलानी है आपको, लेकिन आप आधी कंपोस्ट और आधी मिट्टी का इस्तेमाल करना, यानी कंपोस्ट आप कोई भी ले लो, चाहे वर्मी कंपोस्ट है या फिर आपके पास गोबर की खाद है, आधी आधी मात्रा आप रखें। और अगर आपके पास कोकोपीट और धान का छिलका है तो आप तीन तीन चार चार मुट्ठी इन चीज़ों को भी मिला लो। अगर आपके पास ना तो राइस हस्क है और ना ही कोकोपीट है तो बस आपको क्या करनी है कि आधी कंपोस्ट ले लो आप कोई सी भी और आधी मिट्टी ले लो, इन दोनों ही चीज़ों में अच्छे से मिलाकर पौधे को लगा दो। लेकिन जो मिट्टी आप लेंगे वो बहुत ज़्यादा चिकनी मिट्टी का इस्तेमाल आप मत करना। इसके बाद टिप्स नंबर फाइव, किसी भी पौधे को लगाते समय, चाहे वो आपका पौधा छोटा है या फिर आप नया पौधा इस समय नर्सरी से लेकर आए हैं, तो रूट को बहुत ज़्यादा आपको डिस्टर्ब नहीं करना है। यानी जो मिट्टी, जिस मिट्टी में आपका पौधा लगा हुआ है, अगर आप प्लास्टिक के ग्रो बैग में लेकर आए हैं तो बहुत ज़्यादा कभी भी ना तोड़ें, हल्की हल्की सी एक्स्ट्रा मिट्टी हटा दो। लेकिन जब लगे कि अब इसकी रूट यानी कि जो जड़ें हैं वो ख़राब होने लग गई हैं, टूटने लग गई है, तो वहाँ पर आपको रोक देना है। अगर आप बहुत ज़्यादा जड़ें इस समय तोड़ दोगे पौधे को लगाते समय तो नया नया पौधा ही आपका घर पर लाते ही ख़राब हो जाता है। तो इसलिए ये गलती आपको नहीं करना है। जैसे कि ये पौधे आप देख रहे हैं, इनको बस मैं सीधा निकालूंगी और बड़े पॉट में लगा दूंगी। ये जो कटिंग है इसको भी बहुत ही सावधानी से सेपरेट करना है। जैसे कि ये देख रहे हैं आप, एक साथ जो मैंने कटिंग लगाई थी वो एक दूसरे से चिपक गई है। तो अगर लगता है कि कटिंग को एक दूसरे से सेपरेट करने से भी आपकी जड़ें ख़राब हो रही हैं, टूट रही हैं, तो दो कटिंग एक साथ आप रिपोर्ट कर दो, वो चलेगा। लेकिन अगर आप जड़ों को तोड़ दोगे तो पौधा शौक में चला जाएगा और ख़राब हो जाएगा। इसके बाद टिप्स नंबर सिक्स, जब भी आप किसी छोटे पौधे की रिपोर्टिंग करते हैं, बड़े गमले में शिफ्ट करते हैं या फिर नया पौधा आप ला कर लगाते हैं, तो जिस दिन आप पौधे को लगाएंगे उस दिन तो आपको अच्छे से पानी देना है ताकि जड़ों को नीचे तक पानी मिल जाए, लेकिन आगे कुछ दिनों तक आपको पानी थोड़ा सा संभल कर देना है, ओवर वाटरिंग नहीं करनी है। बहुत ज़्यादा पानी जब आप स्टार्टिंग से ही डालना शुरू कर दोगे तो आपका पौधा ख़राब हो जाएगा। इसके बाद टिप्स नंबर सेवन जो है इसकी स्टेम प्रूनिंग के बारे में। अगर आपको अपने गुड़हल के पौधे की स्टेम प्रूनिंग करनी है और हार्ड स्टेम प्रूनिंग करनी है, हार्ड स्टेम प्रूनिंग यानी कि आपको लगभग आधी यानी 40 से 50 प्रतिशत ब्रांचेस को ऊपर से काट करके निकालना है। जैसे कि ये वाला पौधा देख रहे हैं आप, इसमें मैंने हार्ड प्रूनिंग करी थी और ये काम मैंने फरवरी में ही कर लिया था। तो अगर आपको अपने पौधे की हार्ड प्रूनिंग करनी है, ये वाला जो पौधा आप देख रहे हैं इस पर मैंने आपके साथ इसकी रूट प्रूनिंग का वीडियो शेयर किया था। तो अगर आपको अपने पौधे की हार्ड स्टेम प्रूनिंग करनी है या फिर आपको अपने पौधे की रूट प्रूनिंग करनी है तो ये काम करने का जो सबसे सही टाइम होता है वो होता है फरवरी का टाइम। अगर ये फरवरी का टाइम निकल गया तो फिर आगे यानी कि अभी मार्च शुरू हो चुका है, तो अगर आप हार्ड प्रूनिंग के बारे में सोच रहे हैं अपने पौधे की, चाहे वो स्टेम है या फिर रूट प्रूनिंग है, दोनों ही अभी आपको नहीं करना है। क्योंकि अगर ये काम अभी इस समय आप करेंगे तो आपका पौधा ग्रोथ लेने में बहुत ज़्यादा टाइम लगा देगा और फ्लावरिंग बहुत लेट होगी। कभी-कभी ऐसे पौधे में जब हम बहुत लेट रूट प्रूनिंग करते हैं या फिर बहुत लेट हम स्टेम प्रूनिंग करते हैं, सही टाइम पे नहीं करते हैं, तो पौधे में ग्रोथ भी कम आती है। तो आप देख सकते हैं इस पौधे को ऑलमोस्ट एक महीना हो गया है और इसकी आप ग्रोथ दे सकते हैं कि एक महीने में इसने कितनी ग्रोथ ली है। जब फरवरी में मैंने इसके ऊपर काम किया था तब से लेकर आज तक अभी तक मैंने इसके अंदर कोई भी फर्टिलाइज़र नहीं दिया है। काफ़ी सारी घास वगैरह भी उगकर इसके अंदर आ गई है, लेकिन अभी मैंने इसके अंदर कोई भी काम नहीं किया है। अगर आप अपने पौधे की रूट प्रूनिंग और स्टेम प्रूनिंग दोनों ही फरवरी में कर चुके थे और आपके पौधे की ग्रोथ भी स्टार्ट हो गई है, तो आगे इस पौधे में आपको कौन सा फर्टिलाइज़र देना है इसी वीडियो में मैं आपको बताऊंगी। लेकिन सबसे पहली चीज़ जो कि आपको क्लियर होना चाहिए, मैंने आपको बोला है कि आपको स्टेम हार्ड नहीं करना है, लेकिन सॉफ्ट प्रूनिंग आप कभी भी कर सकते हैं। इसके लिए कभी भी आपको किसी सीज़न का वेट करने का ज़रूरत नहीं है कि गर्मी है या ठंडी है तभी हमको प्रूनिंग करनी है। सॉफ्ट प्रूनिंग में टिप को काटना आता है, फूल सूख गए हैं और कोई भी ब्रांच ख़राब हो रही है तो उस ब्रांच को काट करके निकालना, ये सारी चीज़ें हमें टाइम टाइम पर अपने पौधे पर करते रहना चाहिए। इसके लिए किसी भी सीज़न का या फिर फेवरेबल टाइम का आपको वेट करने की ज़रूरत नहीं है। किसी भी पौधे की थोड़ी-थोड़ी प्रूनिंग हमें हमेशा करते रहना चाहिए, इससे हमारा पौधा ज़्यादा घना बनता है। तो पौधे को घना बनाने का सबसे पहला ट्रिक यही है कि पौधे की थोड़ी-थोड़ी कटाई छटाई हमें टाइम टाइम पर करते रहनी चाहिए। इसके बाद टिप्स नंबर एट, अगर आपने अपने पौधे की प्रूनिंग कर ली है तो धीरे-धीरे जैसे ही आपके पौधे में ग्रोथ स्टार्ट होती है तो पुराने पत्तों को आपको हटाते जाना है। पुराने पत्तों को जैसे जैसे आप हटाते चले जाओगे इसकी ग्रोथ और तेज़ हो जाती है, नए पत्ते तेज़ी से निकल करके आने शुरू हो जाते हैं और इससे जो पुराने पौधे के ऊपर कीड़े और फंगस लगे होते हैं वो भी अपने आप ही नेचुरल तरीके से ख़त्म हो जाते हैं और हमारा पौधा जो है वो नए पत्तों से भर जाता है, तो हमारे पास एक नया प्लांट तैयार हो जाता है। इसके बाद टिप्स नंबर नाइन, आपने अपने जिस भी पौधे की प्रूनिंग करी है इसके ऊपर दिन में सुबह के टाइम एक बार आप पानी का स्प्रे ज़रूर कर देना। कोई भी पौधा है आपका इस समय, उसके ऊपर आपने कटाई छटाई करी है तो आप उसके ऊपर पानी का स्प्रे अगर करेंगे तो आपको ज़्यादा नई ब्रांचेस अपने पौधे के ऊपर मिलेगी, क्योंकि मॉइस्चर मेंटेन रहेगा आपके पौधे के अंदर तो पत्ते तेज़ी से निकल करके आएंगे। अगर आपका पौधा धूप में पड़ा हुआ है और उसके ऊपर आप पानी का स्प्रे भी नहीं कर रहे हैं तो आपको कम से कम ग्रोथ मिलेगी।
तो फ्रेंड्स, ये भी एक सीक्रेट टिप है जिसकी जानकारी कम ही लोग आपको देंगे। पानी का स्प्रे नई ग्रोथ को निकालने के लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है और अगर आपको नई ग्रोथ लेनी है तो सुबह के टाइम आपको पानी का स्प्रे ज़रूर करना है अपने पौधे के ऊपर। शाम के टाइम आप पानी का स्प्रे करने से बचें, इससे कीड़े और फंगस हमारे पौधे के अंदर बढ़ जाते हैं। इसके बाद टिप्स नंबर टेन, प्रूनिंग को लेकर लोगों के अंदर काफ़ी सारा कन्फ्यूज़न है। कोई भी आप नया पौधा लेकर आते हैं या फिर आपका पौधा छोटा है, आपको उसको बड़े गमले में शिफ्ट करनी है, तो ऐसे पौधों की कभी भी आपको रूट प्रूनिंग नहीं करनी है। अगर इसकी जड़ें ऊपर से दिखाई भी दे रही हैं तब भी आप ऐसे पौधों की रूट प्रूनिंग करने की गलती ना करें। ऐसे पौधे को हमें सीधा सिर्फ बड़े पॉट में शिफ्ट करना है नई मिट्टी के साथ। पौधा आपका पुराना है, पहले से ही बड़े गमले में लगा हुआ है और उसमें बहुत सारी जड़ें हैं, तो प्रूनिंग करने से पहले आपको सही टाइम का पता होना ज़रूरी है कि पौधे को प्रून करने का सही टाइम क्या है। बिना सही जानकारी के किसी भी पौधे की आप रूट प्रूनिंग अगर करेंगे तो आपका पौधा ख़राब भी हो सकता है। कोई भी वीडियो देखकर बिना सोचे समझे आप एकदम से अपने पौधे की रूट प्रूनिंग मत करना, चाहे कोई भी पौधा है आपका, चाहे वो गुलाब का पौधा है या फिर आपका गुड़हल का पौधा है। इसके बाद टिप्स नंबर इलेवन, हमेशा गुड़हल के पौधे की मिट्टी को आपको हल्का सा एसिडिक बना के रखना है। गुड़हल भी गुलाब की तरह एसिडिक मिट्टी को पसंद करता है, तो अगर इसकी मिट्टी एसिडिक है तो आपका पौधा अच्छी ग्रोथ करेगा और काफ़ी सारी कलियां और फूल प्रोड्यूस करेगा। इसके लिए टाइम टाइम पर महीने में कम से कम एक बार अपने सभी गुड़हल के पौधे को आप एक चम्मच चाय की पत्ती या फिर एक चम्मच कॉफ़ी पाउडर ज़रूर देना। और भी कई सारी चीज़ें हैं जैसे कि फिटकरी या फिर सिरके का इस्तेमाल भी मिट्टी को एसिडिक बनाने के लिए किया जाता है, लेकिन ये जो दोनों चीज़ें हैं, चाय की पत्ती या फिर कॉफ़ी पाउडर, ये आप सबके घर में बहुत ही आसानी से अवेलेबल हो जाता है और ज़्यादातर मैं भी इन्हीं चीज़ों का इस्तेमाल करती हूँ। लेकिन इन चीज़ों का इस्तेमाल एक चम्मच आपको महीने में सिर्फ एक बार ही करना है, बहुत ज़्यादा बार बार आपको नहीं करना है। या फिर आप आधा आधा चम्मच पंद्रह दिन में एक बार दे सकते हैं अपने पौधे में। पॉट के साइज़ के हिसाब से थोड़ा सा मात्रा आपको कम ज़्यादा करनी पड़ सकती है। अगर आपके पॉट का साइज़ दस से बारह इंच का है तो एक चम्मच कॉफ़ी पाउडर महीने में काफ़ी है, या फिर आधा चम्मच पंद्रह दिन में काफ़ी है। या फिर कॉफ़ी पाउडर की जगह आप आधा चम्मच चाय की पत्ती पंद्रह दिन में एक बार, या फिर एक चम्मच फ्रेश टी, यानी वो टी जो कि अभी आपने उबाली नहीं है, मैं उसकी बात कर रही हूँ। लेकिन अगर आप धुली हुई, उबली हुई, सुखाकर चाय की पत्ती का इस्तेमाल करते हैं तो इसकी मात्रा आप ज़्यादा भी अगर रखेंगे तो ये किसी भी तरीके का नुकसान नहीं करेगा और वो कंपोस्ट की तरह काम करेगा आपके पौधे में, चाहे आपका गुड़हल का पौधा है या फिर आपका गुलाब का पौधा है। इसके बाद टिप्स नंबर इलेवन। तो आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ दो तरीके के फर्टिलाइज़र शेयर करने वाली हूँ। पहला वो फर्टिलाइज़र जो आपको अपने उस पौधे में देनी है जिसकी आपने रूट प्रूनिंग पहले ही कर ली है फरवरी में और स्टेम प्रूनिंग भी कर ली है और पौधे ने ग्रोथ भी ले ली है, जैसे कि ये वाला मेरा पौधा जिसको मैंने अभी पूरे वीडियो में आपको दिखाया है, इसकी गुड़ाई भी मैंने अच्छे से कर ली है। तो फ्रेंड्स, जो सबसे पहली चीज़ इसमें मैं डाल रही हूँ ये है लगभग आधा चम्मच कॉफ़ी पाउडर।
कॉफ़ी पाउडर यहाँ पर दो तरीके से काम करेगा आपके गुड़हल के पौधे में। एक तो नाइट्रोजन बहुत अच्छी मात्रा में देगा, दूसरा मिट्टी को एसिडिक बनाएगा और तीसरा नाइट्रोजन के अलावा बहुत सारे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स है इसके अंदर। तो ये एक कंप्लीट फर्टिलाइज़र है। अब जो चीज़ यहाँ पर हमको हमारे पौधे को देनी है, ये बहुत इंपॉर्टेंट फर्टिलाइज़र है, जिससे कि आपके पौधे में ग्रोथ के साथ साथ कलियाँ बननी भी शुरू हो जाएगी। फ्रेंड्स, काफ़ी सारे लोग मुझे कमेंट्स करते हैं कि हमारे गुड़हल के पौधे में लंबी लंबी ब्रांचेस तो है, लेकिन हमारा पौधा फूल नहीं दे रहा है। तो आज का ये जो फर्टिलाइज़र मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, सिर्फ दो बार आप अपने पौधे में इस्तेमाल करो और हंड्रेड वन परसेंट गारंटी है कि आपका पौधा फ्लावरिंग करना शुरू कर देगा। लेकिन इससे पहले आप अपने गुड़हल के पौधे की अगर आपने स्टेम प्रूनिंग नहीं करी थी तो इसकी टिप प्रूनिंग ज़रूर कर लेना। आप थोड़े थोड़े टिप्स को जो लंबी लंबी ब्रांचेस है, दो दो तीन तीन इंच ऊपर से आप ज़रूर काट देना। इसके बाद ही आपको ये फर्टिलाइज़र देना है। और जो पहली चीज़ मैंने डाली कॉफ़ी पाउडर, इसके साथ ये जो पाउडर सा आप देख रहे हैं मोटा मोटा पिसा हुआ, ये है केले के छिलके का सूखा पाउडर। बहुत ही आसानी से आप इसको घर में तैयार कर सकते हैं। जो केले आप खाने के लिए लाते हैं, इसको आप दो चार दिन धूप में सुखा लो और सुखाने के बाद कुछ ऐसा मोटा मोटा पाउडर आपको बना लेना है। इससे बहुत तेज़ी से आपके पौधे को फ़ायदा मिलेगा, पोटाशियम की मात्रा बहुत अच्छी मिलेगी। आप केले के छिलके का लिक्विड फर्टिलाइज़र भी दे सकते हैं, लेकिन जब हम इस तरीके से पाउडर बनाकर अपने पौधे को देते हैं तो ये न्यूट्रिशन तेज़ी से हमारे पौधे की जड़ों को मिलता है। दूसरा, इसका हमें ज़्यादा फ़ायदा मिलता है, यानी इसका पौधे को ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा और पौधा आपका ज़्यादा कलियाँ बनाएगा। ये जो मैंने केले का पाउडर लिया था, ये तीन चम्मच केले का पाउडर है और जो पॉट का साइज़ है वो है बारह इंच का। तो दस से बारह इंच के गमले में आपको लेना है आधा चम्मच कॉफ़ी पाउडर और तीन चम्मच केले के मोटे मोटे पिसे हुए पाउडर। इस फर्टिलाइज़र को आपको महीने में दो बार देना है अपने पौधे को। तो फ्रेंड्स, ये फर्टिलाइज़र उन पौधों के लिए था जिसमें ग्रोथ तो हो रही है लेकिन फ्लावरिंग नहीं हो रही है। अब हम बात करते हैं कि आपके पास कोई ऐसा पौधा है जिसमें आपने अभी तक कोई काम नहीं किया है और इसकी जड़ें भी आपको बाहर से दिखाई दे रही हैं, इसके अंदर रूट बॉन्डिंग हो रही थी और आप टाइम पर इसकी प्रूनिंग नहीं कर पाए, यानी कि रूट प्रूनिंग आप इसकी नहीं कर पाए। जैसे कि मेरा ये वाला पौधा आप देख रहे हैं, काफ़ी सारे पौधे मेरे पास, मैंने इसके ऊपर से स्टेम प्रूनिंग तो कर दी थी लेकिन रूट प्रूनिंग इसमें रह गया था। तो अब हम ऐसे पौधे के अंदर ही काम करेंगे, यानी इसको बिना बाहर निकाले ही इसी पौधे में हमें काम करना है। तो हमें क्या करना है, और अगर हमारे पास घर में कोई कंपोस्ट नहीं है तो यहाँ पर हमें इसको कौन सा नेचुरल कंपोस्ट देना है, कौन सा नेचुरल फर्टिलाइज़र हमें देना है। तो इसके लिए सबसे पहले तो आप एक आध दिन के लिए इस पौधे का पानी रोक देना, और अगर आपने अभी तक स्टेम प्रूनिंग नहीं करी थी तो थोड़ा-थोड़ा आप पौधे की टिप प्रूनिंग ज़रूर कर देना। इसमें पहले से ही पत्तियां आनी शुरू हो गई है। एक और चीज़, अगर आप में से कोई ऐसा है जिसको अपने पौधे की रूट प्रूनिंग करनी थी और पौधे में ग्रोथ स्टार्ट हो चुकी है, यानी नए पत्ते आने शुरू हो गए, तो ऐसे पौधे में भी अभी आपको कोई भी रूट प्रूनिंग नहीं करनी है। अगर अब आप इसकी रूट प्रूनिंग करोगे तो जो नई ग्रोथ आ रही थी वो ख़राब हो जाएगी और ये सही टाइम बिल्कुल भी नहीं है। तो कुछ नहीं, आपको ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, बस आप मिट्टी को थोड़ा सा सुखाकर इसकी अच्छे से गुड़ाई कर लें। इतनी अच्छे से जहाँ तक आप मिट्टी को निकाल सकते हैं वहाँ तक आप मिट्टी की गुड़ाई करके ये जो जड़ें आपको कटती हुई दिखाई दे रही हैं, अगर ये कट रही हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, फिर से नई जड़ें ये पौधा आपका बना लेगा। और ऐसे पौधे में जिसमें रूट की ग्रोथ बहुत ज़्यादा है, थोड़ी बहुत रूट कट भी जाती है, तब भी पौधे के ऊपर ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है, हमारा पौधा शौक में नहीं जाता है। तो फ्रेंड्स, इसकी गुड़ाई करके ऊपर से जितनी ज़्यादा ये घास वगैरह उगाई थी या फिर जो जड़ें आपको ये दिखाई दे रही हैं, मैं सबको बाहर निकाल लूँगी। इसके बाद इस मिट्टी की अच्छे से सफाई करके इसका जो रूट बॉल है, जो मेन ब्रांच आपको दिखाई दे रही है, उसके चारों तरफ एक गड्ढा सा बना लेना है आपको। और अब टाइम है इसको फर्टिलाइज़र देने का। जिस तरीके से मैंने ये बना लिया है, आपको भी बिल्कुल ऐसे ही करना है। अब टाइम है इसको फर्टिलाइज़र देने का। तो जो सबसे आसान फर्टिलाइज़र आपको आपके घर में ही मिलने वाला है, इसके लिए आपको कहीं भी बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है। ये दोनों ही चीज़ आपको आपके घर में मिल जाएगी, लेकिन बस ज़रूरत है आपको इसको सही तरीके से अपने पौधे में डालने का। ये जो देख रहे हैं, ये है आलू का छिलका। आलू के छिलके को, ये तकरीबन पाँच छः आलू के छिलके हैं जिसको मैंने धूप में सुखा लिया है। और आप देख सकते हैं कि इसको मैंने इतना सुखा लिया है कि ये हाथ से टूट रहा है। आपको बहुत अच्छे से सुखाना है, गीले छिलके को नहीं डालना है। कभी आप सोचो कि आपने वीडियो में बताया था कि आलू के छिलके डाल दो, गीले छिलके डालने से मिट्टी में फंगस लग सकता है। और ये लिए मैंने चार पाँच प्याज के छिलके, इनको भी मैंने एक से दो दिन के लिए धूप में रख दिया था। और अब टाइम है ये तीसरे फर्टिलाइज़र का। ये है एक चम्मच चाय की पत्ती। तो एक चम्मच चाय की पत्ती के साथ ये जो छिलके हैं इनको भी हम इसमें डाल देंगे और डालने के बाद आपको ये सारी चीज़ों को अच्छे से मिट्टी से कवर कर देना है। फ्रेंड्स, ये प्रोसेस उन लोगों के लिए है जिनके पास घर में किसी भी तरीके का कोई कंपोस्ट भी नहीं है अपने पौधे में डालने के लिए। जब भी आपके पास कोई कंपोस्ट ना हो तो इस तरीके से हम छिलकों को सुखाकर सीधे पौधे में डाल सकते हैं, क्योंकि ये रफ़ चीज़ें हमारे पौधे में एक तरीके से कंपोस्ट का काम भी करेंगी और पौधे में जो मिट्टी है उसकी फर्टिलिटी को बढ़ा देंगी। क्योंकि हमने अगर सिर्फ मिट्टी का इस्तेमाल किया है और कंपोस्ट हम नहीं डाल रहे हैं तो इस तरीके से चीज़ें डालने पर मिट्टी हमारी और ज़्यादा फर्टाइल हो जाती है। अभी आपको ये जो छिलके हमने डाले हैं इनको अच्छे से कवर करना है। ज़रूरत लगे कि ये छिलके अच्छे से कवर नहीं हो रहे हैं तो आप ऊपर से एक्स्ट्रा मिट्टी से इसको ढक सकते हैं, लेकिन इसको अच्छे से इस तरीके से ढकना ज़रूरी है। छिलके ऊपर आपको नहीं दिखाई देने चाहिए। और ये वाला जो प्रोसेस है आपको महीने में एक बार करना है, यानी अब एक महीने से पहले आप इस पौधे के अंदर किसी भी तरीके का कोई फर्टिलाइज़र नहीं देंगे। अब टाइम है पानी देने का। तो जो पानी आप इस समय अपने पौधे को देंगे, इसके अंदर पानी में आप एक चम्मच हल्दी पाउडर मिला सकते हैं। हल्दी पाउडर एक नेचुरल इंसेक्टिसाइड और फंगिसाइड है जो किसी भी तरीके से आपके पौधे को नुकसान नहीं करेगी।
सबसे बढ़िया घरेलू उपाय है इंसेक्ट्स को, कीड़ों को और फंगस को मिट्टी में ख़त्म करने का। तो इसी पानी से हम इसकी वाटरिंग कर देंगे। पानी देने के बाद कुछ चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। सिर्फ एक दिन के लिए इस पौधे को आप शेड में रखें, अगले दिन आपको इसको पूरे दिन की धूप में ट्रांसफ़र कर देना है। दूसरी चीज़, ये पानी जो हमने आप भी हल्दी वाला पानी दिया है, ये जब तक सूख ना जाए अच्छे से, दो दिन, तीन दिन, चार दिन, तब तक कोई दूसरा पानी आप इस पौधे में मत देना। तीसरी चीज़, इस पौधे के ऊपर सुबह के टाइम एक बार आप पानी का स्प्रे ज़रूर करना, आपका पौधा बहुत तेज़ी से ग्रोथ लेगा और बहुत अच्छी फ्लावरिंग स्टार्ट कर देगा। इसके बाद आखिरी टिप्स, टिप्स नंबर फोर्टीन, गुड़हल के पौधे के अंदर मीली बग और एफिड्स बहुत तेज़ी से आकर लगते हैं। अगर आपको लगता है कि इसके ऊपर कोई काले रंग का कीड़ा चिपका हुआ दिखाई दे या फिर सफ़ेद रंग का कीड़ा, तो इसके लिए आप बेकिंग सोडा का स्प्रे कर सकते हैं। एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा को एक लीटर पानी में घोल करके ऐसे सभी कलियों के ऊपर या पत्तों के ऊपर अच्छे से स्प्रे कर दो आप। अगर लगता है कि एक दिन स्प्रे करने से ठीक नहीं हुआ तो अगले दिन फिर से आप स्प्रे कर दो, लेकिन मात्रा का आप ध्यान रखें, एक चौथाई चम्मच एक लीटर पानी में घोल करके स्प्रे करें। तेज़ धूप में कभी भी आप बेकिंग सोडा का स्प्रे ना करें, उससे पत्ते आपके पौधे के जल सकते हैं। तो फ्रेंड्स, जितने भी केयर टिप्स आपको मैंने इस वीडियो में बताएं वो उतने ही इंपॉर्टेंट है जितने की खाद या फिर फर्टिलाइज़र जो आप अपने पौधे के अंदर फ्लावरिंग के लिए देते हैं। फर्टिलाइज़र के साथ साथ इन सारी चीज़ों का ध्यान रखें, आपका गुड़हल सालों साल आपके गार्डन में पड़ा रहेगा और अनगिनत फूल और कलियों से भरा रहेगा। वीडियो अगर पसंद आया तो एक लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.